मित्रो मैं सौरब सर्मा आप देख रहे हैं आरजी न्यूज भारत में आपका स्वाज़त करोना की खिलाब देश की जो लड़ाई वर्तमान में चल रही है इसमें उत्तर्पदेश देश की सबसे बड़ी आवादी का राच्यों होने के पारण उत्तर्पदेश की अपनी बड़ी खुदिका है उत्तर्पदेश ने करोना की प्रहम बहर आई थी तब भी एक बहुतर प्रणाम दिया था वर्तमान में उत्तर्पदेश देश की सबसे बड़ी आवादी का राच्यों होने के बावजोद प्रभावी धंग से करोना के खिलाब इस लड़ाई को लोड़ रहा है उत्तर्पदेश के बारे में जो आज संका थी कि उत्तर्पदेश में गोंज रही है आवाज उत्तर्पदेश में सबसे ज़्यादा जो कॉरोना पॉजिटिव के केस आए थे वह 24 अप्रेल को आए थे वह 38,55 संख्या थी और उत्तर्पदेश के अंदर जो फुल एक्टिव केस थे वह 30 अप्रेल को थे 3,10,000 पिछले 8 दिनों के अंदर यानि पहली मई से लेकर के साथ मई तक उत्तर्पदेश में 65,000 एक्टिव केस करोना के कम हुए हैं वर्तमान में 2,45,000 एक्टिव केस उत्तर्पदेश में करोना के हैं और लगातार करोना के केसेच कम हो रहे हैं प्रदेश के अंदर जिन छेत्रों में पॉस्टिविटी ज़ादा थी मैंने वहीं से अपने समिकसा बैटकों की सुरुवाद की है यदि भी मैं चार दिन पहले वीडियो कॉन्फेंसिंग के माध्यम से प्रदेश के सभी जन्पतों से जुड़ा था लेकिन मैंने उचित समझा कि फीड में उतर करके लोगों के मन में जो एक भै है इस भै को दूर करने करोना के प्रोटोकोल का पालन करने और वर्तमान प्रस्तिती में जो रणीती हमारी तै होनी है इसका केंद्रबिंदू जन्पत को बनना है जन्पत त्यंदरम प्रभावी दंग से इसको आगे वढ़ा सकें इस दिश से आज मैं मुरादाबाद मंदल और बरेली मंदल की समिक्सा वैठक के लिए आया हो मैं इससे पहले मुरादाबाद मंदल में गया था मुरादाबाद मंदल के बाद अब बरेली मंदल की समिक्सा वेठक के बाद बरेली मंदल में भी मैंने सबसे पहले यहाँ पर Integrated Covid Control Center का निरिक्षन किया है जहां से जन्पत की सभी गजविदियों का संचालन होता है बिगत एक सप्ता के अंदर यहाँ पर इस मंदल में भी Active Case की संख्या 2800 कम ही है और लगातार अभी इसमें कमी दिखाए देखने को मिल लई है एक आसंका ग्रक्त की गई थी कि उत्तर प्रदेश में पांच मही तक एक लाग पॉजिटिव केस पर ड़े आएंगे आज आठ मही है और आज जो कोविट पॉजिटिव केस उत्तर प्रदेश के अंदर आए हैं संख्या 26,000 यानि हम लोग अपनी रण नीती में और कोविट प्रवंदन में अब तक सखल रहे हैं दूसरी आसंका जो ड्रक्त की गई थी कि पंचाय चुनाओं के बाद प्रदेश के अंदर तेजी के साथ कोविट के केसेज बढ़ेंगे पंचाय चुनाओं तीस को संपन हो चुका है आज आठ मैई है तीस अप्रेल से लेकर के अब तक लगातार कोविट के केसेज में कमी आई है और हम लोगों ने पांच मैई से एक विसेश अभियान भी प्रारंब किया है यह अभियान है प्रदेश के 97,000 राजस्व गाओं में हर परिवार और बैक्ति का स्क्रीनिंग करना हर लक्षण, युक्त और संदिक्त केस का इंटीजन टेस्ट कराना उन तक मेडिकल की टुपलब्द कराना स्चता सेनिटाइजेशन और फोगिंग की कारवाई को इत्रस्तर पर आगे बढ़ाने की कारवाई करना और ये कारिक्रम हमारा प्रारंब हो चुका है प्रदेश के अंदर वर्तमान में 72,000 निकरानी समितियां जिन में 60,000 निकरानी समिति करामिन चैत्र में और 12,000 निकरानी समितियां सहरी चैत्रों में वर्तमान में प्रदेश के अंदर करोना के बारे में चागरुपता और वहाँ पर 느-screening के सकारे के साथ जुड़ी हुई है निगरानी समितियों को हम लोगों ने जिम्यदारी भी दी है कि हर लक्षण युक्तिब्यक्ति को हर करोना पॉजिटिव के जिसमें लक्षण हो या फिर रिपोर्ट पॉजिटिव आने के पहले ही लक्षण युक्तिब्यक्ति को या संदिक्तिब्यक्ति को मेडिकल किठ भी उपलब्द करवाना और उनकी सूची लेकर के जिले की अंदर इंटीग्रेटेड कोविट कमांड सेंटर में उपलब्द कराना जिससे उन लोगों को वहाँ पर उचिचिक्स्रिय सला दी जा सके टेली कंसर्टेशन के माद्यम से ये कारे और फिर आराटी को सूची उपलब्द करा करके उन लोगों के कोविट टेस्ट एंटीजन चांच करने की विवस्ता कोई दस्तर पर आगे बढ़ाने का कारे करना यह सभी कारे प्रदेश के अंदर पांच से प्रारंब हो चुका है और यह दस्तर पर चला है तले एक सब्तात के कारे करम प्रदेश के अंदर सभी 97,000 राज़सों गाउं तक पहुँचने के लक्स के साथ हम लोगों ने प्रारंब किया है यह एक महामारी है और महामारी में पहली जब वेव आई थी तो पहली वेव में प्रदेश के अंदर आक्सिजन की जो खुल आपूरती थी उस आपूरती से कई ज़्यादा उर्तमान में हम लोग आक्सिजन की आपूरती करवा रहे हैं क्योंकि हमारे पास पहले आक्सिजन आपूरती के यहाँ पे आक्सिजन सेपरेटर यूनिट थे हमारे पास प्रदेश के अंदर एलेमो लिक्विट मेडिकल आक्सिजन यह बिभिन संस्थाओं के द्वारा एग्रिमेंट के आधार पर मंगाई जाती थी लेकिन जब एक क्राइसिस हुई तो इसमें क्योंकि पहले किसी हॉस्पिटल में हम लोग देखते थे कि अगर 500 बेट का हॉस्पिटल है तो उसमें 20-30 बेट का आईशियू होता था बामस्कील 30-35 लोगों को ऑक्षिजन के आउसिक्ता होती थी लेकिन आज इसके ठिक विप्रीत हो गया है अगर 500 बेट का हॉस्पिटल है तो हर बेक्षियू को ऑक्षिजन के आउसिक्ता है उसमें वेंटिलेटर की भी ज्यादा तर को आउसिक्ता है है एक्षिजन की मांग कई गुना बढ़ने के कारण उसकी आपूर्ती उन सभी छेत्रों में करनी के लिए हम लोगों ने कई प्लानिंग की और मैं अबारी हूँ आदेने प्रणान मंत्री जी का और भारत सरकार का जिन्होंने ऑक्षिजन की आपूर्ती में हमें मदद की जिसमें एर फोर्स के जहाज के माद्यम से एक खाली टेंकर को यहां से उन गंतों अस्थनों तक पहुँचाने में मदद करना चाए वो जमसेदपुर हो चाए जामनगर हो चाए बोकारो हो उन सभी छेत्रों में पहुचाने में योगदान देना और वहां से स्पेसल ऑक्षिजन ट्रेंड चलाना हम लोगों ने बरेली मुरादावाद मंदल के लिए जहां पे पहले आसानी से यहां की कम खपत की अनुरूप ऑक्षिजन की आपूर्ती कासी पूर से हो जाता था हम लोगों ने उन छेत्रों से भी ऑक्षिजन एक्सक्रेस के मात्यम से अत्रिक्त ऑक्षिजन पहुचाने का कारे यहां पर किया है यहाँ पे oxygen के cylinder भेजे गए हैं oxygen concentrator भेजे गए हैं जिनके लिए कोई अत्रित आउशिक्तानी के और बिजली से वे चलेंगे atmosphere से ही oxygen को लेकर के वे oxygen की आप उर्ति कर सकते हैं इन सब की विवस्ता भी यहाँ पर करने का कार्य युद्रस्तर पर उस कारिक्रम को भी यहाँ पर चलाया गया है इसके अलावा ये भी प्रियास किया गया है कि हम लोग करोना प्रबंदन के लिए वर्तमान की चुनोती से जूजने के साथ future की भी प्लानिंग कर सके हर एक जनपत को कहा गया है दाकि वह अभी से अपनी तैयारी करें आक्सीजन की आपोर्ती के लिए हम लोग जन प्रतनिजियों के सयोग से साथन के सयोक से आक्सीजन कंसंटेर, आक्सीजन के लिए air separator unit या प्लांट, आक्सीजन प्लांट इन सभी के लिए आधिने प्रधानमंत्री जी ने भी प्रधानमंत्री पोविट केर फंड से उत्तर प्रदेश के लिए 61 नए ऑक्सिजन प्लांट स्विक्रत किये हैं हम लोगों ने राच्च सरकार के मद से मेडिकल एजूकेशन और हेल्थ की और से भी आक्सिजन प्लांट स्विक्रत किये गये हैं और इसके लावा गन्ना विभागने भी CSR के मद से हर एक जन्पब में एक आक्सिजन प्लांट लगाने की कारवाई प्रारंब की है जिससे फ्यूचर की उन चनोतियों से जूजने में और उन चनोतियों का मुकाबला सफलता पुर्वा करने के लिए हम कारे कर सकें इस पर तो कारे हो जी रहा है लेकिन साथ साथ प्यर्स की संख्या भी बढ़े है टेस्टिंग की संख्या को बढ़ाना पड़ेगा इसके लिए हम लोगों ने प्लानिंग की है और ये भी विवस्ता प्रारंब की है कि हरे एक व्यक्ति को सुरक्सा कवस दे सके वैक्सिनेशन उसका एक बहुत परमुकाधार है वैक्सिनेशन के लिए भी एक विसेश अविहान चलाने की कारवाई प्रदेश के अंदर हम लोगों ने प्रारंब की है और मुझे बताते हुए प्रसंता है कि प्रदेश में अब तक एक करोड़ पैंतीस लाग से दिप लोगों को हम लोग वैक्सिनेशन 45 प्लस लोगों को एक करोड़ पैंतारीस लाग लोगों को ये वैक्सिन दे चुके हैं और 18 से 44 के बीच में एक लाग से दिप लोगों को हमने वैक्सिन दिया है जिसमें बरेली भी पहले चरण में आच्छादित है सोंबार से हम लोग 18 प्लस की वालों को जो वैक्सिन देना है 18 से 44 के बीच में इसके लिए अब साथ से बढ़ा करके संख्याम 18 जनपदों में करने जा रहे हैं हर नगर निगम में और गौतम गुद्ध नगर जनपद में हम लोग सोंबार से वैक्सिनेशन के ग्रहत कारिक्तरम को भी आगे वढ़ा रहे हैं हमारा फोकस है कि वैक्सिनेशन में वैक्सिन की वैस्टेज को कम से कम किया जाए और वैक्सिन की वैक्सिन की वैस्टेज को कम करने के लिए पहले से प्लानिंग करना उस प्रकार का software दिक्सित किया जा रहा है online registration की विवस्ता की जा रही है उतने ही लोगों को confirm करके बुनाना जितने लोगों को उस दिन vaccine दिया जा सके और वे stage को नियुमतम अस्तर तक पहुंचाने जिससे हर एक ब्यक्ति तक vaccine पहुंच सके इस कारिक्रम को भी आगे बढ़ाने का कारियर प्रदेश के अंदर युद्धस्तर पर किया जा रहा है प्रदेश के अंदर करोना प्रवंदन के इस कारियर में सेकिंड वेग को सभलता प्रुवक रोकने के लिए भी जो ब्यापक कारियोजना पनी है भारत सरकार का मार्क दर्सन इसमें निरंतर प्राप्त हो रहा है हर प्रकार का सयोग प्राप्त हो रहा है हम लोगों का पुरा विश्वास है कि जन्ता जनार्दन और सभी लोगों के सयोग से जन प्रतंगियों के सयोग से हमारी प्रसास्निक मसीन्री सेकिंड वेपर भी प्रभावी अंकुस लगाने और प्रतेएक नागरिक को हम लोग इस महामारी से बचाने में सफल होंगे मेरी आप सबसे भी अपील है कि स्वयम का बचाओ करते है करोना के प्रती ब्यापक जागरुकता का हम कारिक्रम जरूर चला है खास तोर पर प्रतेएक ब्यक्ति से अपील हो कि अगर आउस्चक नहीं तो घर से बाहर न निकले दूसरा हाई रिस्क काटेगरी को साथ वर्स से उपर के लोगों को दस वर्स से कम के बच्चों को गर्वती महनाओं को कमजोर उम्निटी के लोगों को एक से धिक बीमारियों से गरसित किसी भी ब्यक्ति को जो लोग घर से बाहर किसी को निकलना उस्चक है तो मास्क लगा करके चलें और दो गच्च की दूरी का पालन करें किसी वस्ट को छोते हैं तो सेनिटाइजर से हाथ को साथ जरूर करें अगर इन नियमों का पालन हर ब्यक्ति करे और सासन के दौरा जो कोविड प्रोटकोल लागू किया गया इसका पालन करेगा तो निस्सिती सफलता प्राप्त होगी लोगों में काफी अवेर्नेस आया है मैंने आज स्वयम भी मुरादाबाद मंडल में मुरादाबाद ब्रिकासखंड के एक काउं का विजिट किया था होम आइसलेशन में जुड़े वे लोगों से मैं वहाँ पर देखने के लिए गया था उन्हें मेडिकल किट मिल ला है कि ने मिल ला है वहाँ पर मेडिकल किट उपलब दो हुआ था और ये कारिक्रम हुमारा युद्ध अस्तर पर चला है निकरानी समितियां आराटी और भी हमने संस्ताइं इसमें मिल करके इसको सफलता परवग आगे बढ़ाने का कारिक कर रहा है अब मुझे विश्वास है कि हम लोग सफलता परवग इन कारिक्रमों को आप सभी के सहयोग से इस सेकिंड वेब को भी रोकने और हर एक नागरी को सुरक्सा प्रदान करने में सफल होंगे बहुत बहुत धने बाचे